स्वागत सभी का आपके अपने YouTube platform Drishti agriculture पर। और आज हम paddy cultivation के नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे सॉइल एंड क्लाइमेट के बारे में, ठीक है। इससे पहले मैंने बेसिक इंट्रोडक्शन आपको इसका प्रोवाइड किया था पहले लेक्चर में। चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। हाँ, तो यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है, राइस के सॉइल एंड क्लाइमेट के बारे में, ठीक है। उससे पहले आपको ध्यान रखना है, नोट पॉइंट ऊपर लिखा है कि rice is a highly photosensitive crop, ठीक है। सॉइल एंड क्लाइमेट की बात करेंगे तो जैसा कि आपको पता है कि जो अगर हम paddy या राइस की बात करते हैं तो paddy की कल्टीवेशन जो कि अगर हम सीजन के अकॉर्डिंग बात करते हैं तो ये मेनली आपकी खरीफ सीजन क्रॉप होती है, ठीक है। तो खरीफ सीजन का मतलब क्या है कि इसको हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट की रिक्वायरमेंट होती है। आपको पता है कि on the basis of season the crop is classified into three categories. First one is rabi season crop, kharif season crop and zaid. तो there are three season, ठीक है। Rice belong to a kharif season crop, तो which required warm and humid climate for their growth and development. Soil type and pH की बात करेंगे तो क्ले लोम सॉइल इसकी कल्टीवेशन के लिए सुटेबल रहती है with pH four to six, ठीक है, स्लाइटली एसिडिक, ठीक है। आगे बात करते हैं ऑप्टिमम टेम्परेचर की बात करेंगे तो optimum temperature for their growth and development required twenty to thirty five degree centigrade and blooming, ठीक है, या रिप्रोडक्टिव ग्रोथ के लिए twenty six to twenty nine degree centigrade and ripening temperature जो है वो आपका twenty to twenty twenty to twenty two degree centigrade degree Celsius, ठीक है, ये रिक्वायरमेंट रहती है। अच्छा, if temperature increases above thirty five to thirty seven degree centigrade the pollen grains becomes burn, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, if temperature decreases below below twenty degree centigrade then improper filling of grains occur. If temperature decreases below twelve degree centigrade then the plants become sterile. तो ये ध्यान रखिएगा टेम्परेचर का क्या रोल है यहाँ पर प्रॉपर ग्रेन फिलिंग में एंड पॉलिनेशन में, ठीक है। चलिए अब पैकेज एंड प्रैक्टिसेस की बात करेंगे तो in India rice is grown mainly on two types of soil, upland and lowland. यहाँ से क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि अपलैंड राइस क्या है, लोलैंड राइस क्या है, क्या इसकी मीनिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर ड्राई, सेमी ड्राई या सेमी ड्राई अपलैंड कल्टीवेशन, उसमें आपका पहले ब्रॉडकास्टिंग करते हैं सीड की, फिर दूसरी मेथड आ जाएगी sowing the seed behind the plough, फिर आपकी सेकंड जो है वेट लैंड या फिर इसी को हम लो लैंड कल्टीवेशन भी कहते हैं। मतलब कि जो अपलैंड होती है उसको हम ड्राई यानी कि वो ड्राई मेथड होती है, ठीक है। लो लैंड क्या होती है, वेट मेथड होती है, ठीक है। अब वेट लैंड में अगर बात करेंगे, लो लैंड की बात करेंगे तो इसमें transplanting in puddled soil, और broadcasting sprouted seeds in puddle soils. ठीक है, तो ड्राई या semi dry rainfed upland cultivation या फिर इसी को हम डायरेक्ट सीडिंग मेथड भी कहते हैं। और ये बेसिकली आपका बिहार, तमिलनाडु, उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश में बेसिकली ये फेमस है, वहाँ पर ये ठीक है अडॉप्ट की जाती है। ठीक है, those area where lack of irrigation of facilities and the crop depends entirely on rains. ठीक है, तो वहाँ पर क्या करते हैं कि हम बेसिकली आपका अपलैंड कल्टीवेशन अपनाते हैं। In such areas farmers generally grow short duration crop up to hundred days, indigenous varieties with little inputs and harvests only ten to twelve quintal paddy per hectare. Following are some important points for cultivation. Short duration varieties को ग्रो करते हैं किसमें, अपलैंड कल्टीवेशन में, जो कि बेसिकली आपकी hundred to one hundred five days की होती हैं। फील्ड प्रिपरेशन में क्या करते हैं, फील्ड प्रिपरेशन हम क्या करते हैं, अप्रैल मई में क्या करते हैं कि हम समर की प्लाउइंग करते हैं और the field should be ploughed. ठीक है, अप्रैल मई में विद क्या करते हैं, सॉइल टर्निंग प्लाउ यानी कि मोल्ड बोर्ड एम बी प्लाउ से हम प्लाउइंग करेंगे। This helpful in weed eradication as well as improvement in the water holding capacity. The field should be prepared and the bunds should be made around the field just after the first shower of monsoon. ठीक है, तो बेसिकली हम समर की प्लाउइंग करते हैं। ठीक है, और ये जो आपको पता है, मैंने पहले बताया कि ये जो मेथड है अपलैंड कल्टीवेशन की ड्राई रीजन में इसको अडॉप्ट करते हैं, जहाँ पर बेसिकली जो कल्टीवेशन है वो बेस्ड होती है आपकी रेनफॉल पर। ठीक है, फिर अब क्या करते हैं, सीड एंड सीड सोइंग। तो बिफोर और before sowing of seeds the ten K G seeds should be treated with five gram emamectin या वन ग्राम स्ट्रेप्टोसाइक्लिन और ढाई ग्राम एग्रोमाइसिन। ठीक है, फिर ब्रॉडकास्टिंग कर देते हैं सौ किलोग्राम सीड की पर हेक्टेयर के रेशियो। ठीक है, इसके अकॉर्डिंग। ठीक है, sowing behind the plough the row to row distance should be twenty centimetre, about sixty kilogram seeds is sufficient for one hectare. Fertilizer application की बात करेंगे तो सिक्सटी थर्टी थर्टी यानी कि nitrogen sixty, phosphorus thirty and potash almost thirty kilogram per hectare ये रिक्वायरमेंट रहती है। Full amount of phosphorus and potash and twenty five percent of total nitrogen should be applied at the time of land preparation. After thirty to thirty five days of sowing और at tillering stage top dressing fifty percent of total nitrogen and remaining twenty five percent nitrogen should be top dressed at panicle initiation stage. फिर वीडिंग एंड होइंग की बात करेंगे, from the very beginning benthiocarbon या Saturn two K G active ingredient per hectare should be applied six to seven days after seeding of rice. Disease and pest की बात करेंगे, it is similar to that of transplant और लो लैंड कल्टीवेशन। फिर आपकी आ जाती है नेक्स्ट वेट और लो लैंड कल्टीवेशन, ठीक है। It is practised where the where there is an assured and adequate supply of water. Sowing क्या करते हैं, स्प्राउटेड सीड से हम डायरेक्ट सोइंग कर सकते हैं पडल सॉइल में, या फिर हम ट्रांसप्लांटिंग करेंगे पडल सॉइल में, ठीक है। वही दो मेथड हैं। तो raising seedlings in nursery for transplanting 1 hectare area about fifty hundred square metre area is sufficient for nursery raising. In case of late sowing, area of nursery should be increased to 750 to 1000 square meter. Seeds should have high germination percentage 80% और मोर। सीड रेट की अगर बात करते हैं तो बोल्ड ग्रेन जो वैरायटी हैं, बोल्ड सीटेड अगर है वैरायटी तो उसकी जो सीड रेट होगी approx 40 to 45 kilogram per hectare. Fine grain variety हैं तो ये आपकी 30 टू 35 किलोग्राम पर हेक्टेयर हो जाएगी, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट बात करेंगे method of raising seedlings in the wetland cultivation, ठीक है, और लो लैंड कल्टीवेशन। तो हमारे पास आपकी चार मेथड आ जाती हैं, wet bed, depog and dry and S R I method. Wet bed method क्या होती है, it is preferred under irrigation condition. The soil is puddled by puddler 2 to 3 time. After 1 or 2 days of puddling, divide the nursery into narrow beds of 1.25 meter width and of any convenient length depending upon the slope. It helps in weeding, sowing, spraying of chemicals and constructs the 30 centimeter wide drainage channels between the seed beds. Apply 500 grams ammonium sulfate and 500 gram single superphosphates per 10 square meter area, ठीक है, according to the area. Uniformly, uh, broadcast about 2 to 3 handfuls of seeds on a square meter of seed bed. Keeps the seed bed saturated with water for first 5 days and then increase gradually the level of water up to 5 centimeter as the seedlings grow. Nutrients की बात करेंगे तो 550 grams of urea spray increase in case of nitrogen deficiency, 5 kg zinc sulfates plus 2.5 kg calcium hydroxide in 1000 liter of water sprayed for 1 hectare. अब स्प्रे जो हम करेंगे 2 टाइम में करेंगे, वन पहला spray 10 days after sowing, दूसरा रहेगा 20 days after sowing. 0.5% ferrous sulphate solution in in case of iron deficiency, ठीक है। फिर आपकी ड्राई बेड मेथड आ जाएगी, तो it is practised in area where water is not sufficient to grow seedlings in wet nurseries. Plough the field 3 to 4 times, prepare beds for beds of the same size as in wet nurseries, but the but 50 centimeter height with 30 centimeter wide between them. So the sown the seed in rows 10 centimeter apart in dry or moist condition of soil. Fertilizer and seed rate are similar to wet nursery. The sown seed should be covered immediately with a layer of soil. Allow the water to run in channels first and then raise the level of water slowly to saturate the soil of beds. Do not float water in beds. Maintain a thin film of water if possible after 5 days of sowing. Follow all operation as described for wet nurseries. Now second, uh, third one is Depok. It is very important. It is it is introduced in India from Philippines. It has been adopted by some farmers in Andhra Pradesh. And जो फर्स्ट डेमोन्स्ट्रेशन भी हुआ था वो आंध्र प्रदेश में ही आपको देखने को मिलेगा। It saves almost half of the time in seedling raising. Merits क्या है? The main merits of this method is that less area is needed to raise seedling. Now 25 to 30 square meter area is enough for raising of seedling for 1 hectare. The seedling raised by this method are very delicate, short and, uh, short in height, thin, slender and survive only for about 2 weeks. Beds could be prepared uh, on an area even but slightly raised 4 to 5 centimeter surface in an open field or even cemented floor, cemented floor, sorry. Uh, cover the soil surface of the seeded seed bed evenly and completely with banana leaves with the uh, producing, ठीक है, midribs and, uh, हाँ, with the protruding midribs, uh, midribs removed or preferably with plastic seeds. About 36 to 40 hours pre-germinated seeds should be broadcast uniformly. Cover plastic or banana leaves at the rate 3 kilogram per hectare, 3 kilogram sorry per square meter. ठीक है, follow this, uh, by sprinkling water gently. Sprinkle water 3 to 4 times a day up to floor end. ठीक है, Depok seedlings would be ready for transplanting within 11 to 14 days. Seed rate की बात करेंगे फॉर ट्रांसप्लांटिंग राइस के लिए तो 30 to 35 kilogram, small seed rate के लिए 40 to 45 kilogram bold seed rate के लिए, और for broadcasting and upland cultivation के लिए 100 kilogram seed per hectare, for seed drill के लिए 60 किलोग्राम पर हेक्टेयर और हाइब्रिड के लिए 15 किलोग्राम पर हेक्टेयर। और बासमती राइस की अगर है तो twenty five, twenty two twenty five kilogram per hectare. In case of transplanted basmati rice 35 to 40 kilogram per hectare. और डेपोक मेथड में डेढ़ one point five to three kilogram per hectare seed rate हमको चाहिए होती है। एस आर आई मेथड की अगर बात करेंगे तो सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन, तो वो भी आपकी उसमें five kilogram per hectare seed की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, ठीक है, पैकेज एंड प्रैक्टिसेस से रिलेटेड, ठीक है। आज के इस वीडियो में इतना ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट के माध्यम से अपना एक्सपीरियंस ज़रूर बताएं। Thank you and thank you for watching.